बिहार में हलकी बारिस से बिगरा मौसम आपको बता दें 20 और 21 को कोलडे और फिर 23 तक हलकी बारिस को लेकर पुर्मानुमान मौसम बिभाग ने बिहार में 23 जन्वरी तक मौसम खराब होने का अलर्ड जारी किया है मौसम बिभाग ने 20 से लेकर 23 जन्वरी तक कोलडे का साथ हलकी बारिस का पुर्मानुमान जताया है कोलडे को लेकर मौसम बिभाग ने कहा है कि इससे प्रभावित परमुक जीलों में बकसर, भोजपूर, रहतास, भववा, औरंगावाद, अरवल, पटना, गया, नलंदा, सेकूरा, नवादा, बेगुसराय, लखिसराय, जहनावा, सहित, राजी के अन्य जीले हैं आपको बता दे कि मौसम बिभाग का कहना है कि उत्तर और उत्तर पच्छुआ हवा का प्रभाव बना हुआ है हलाकि पहले कि तुल्ला में इसकी रफ्तार कम हुई है यह अब 10 कीमी परती घंटे से घटकर 3-4 कीमी परती घंटे की रफ्तार से चल रही है ठंड भरी हवा के प्रभाव से दच्छिन पच्छिम एवं दच्छिन मध्य भाग के अलग-अलग अस्थानों पर सिद्धिवस जैसी स्थिती बनी हुई है इसी स्थिती के 24 घंटे बाद हवा की दिशा परिवर्तन होकर पुर्भी चंपारन दच्छिन चंपारन पुर्भी होने की हवा संभावना है अगले दो दिनों के दोरान राज्य उत्तर पश्चिम एवं दच्छिन पश्चिम भाग के एक या दो अस्थानों पर हल्की बारिष या बुंदा बुंदी होने का पुर्भानुमान है आपको बता दे कि मौसम बिभाग के मुताबिक 22 और 23 जनवरी को राज्य के पश्चिम एवं मध्य भाग के कुछ अस्थानों पर गरज के साथ हल्की बारिष वर्सा के साथ अकासिय बिजली के चमकने का पुर्मानुमान है मौसम बिभाग के मुताबिक रात्री के तापमार में अगले 2-3 दिनों के दवरान 2-3 डिग्री तक की विरिधी देखी जा सकती है इस दवरान सुबा के समय हलके से मध्यम अस्तरकच कोहरा च्छाने का भी पुर्मानुमान है हालाकि इस बीच कनकनी में भी बढ़ोती देखने को मिल सकती है सहत को लेकर मौसम घातक हो सकता है सांस, रोगियों के और बच्चों के लिए मौसम काफी खतरनाक है आपको बता दे कि मौसम विभा के मुताविक 24 घंटे के दवरान मौसम में कोई बड़ा बदलाव नहीं देखने को मिला है सबसे कम नियुंतम तापमान 4.6 डिग्री गया में दर्ज किया गया है इस दवरान राजी के कुछ सहरों में सीध दिवस की स्थिती बनी रही है इसमें पर्मुख रूप से पटना गया भागल पुर्निया तर्भंगा छप्रा और मोतिहारी सामिल है अपना में गुरुबार की साम हलकी बुंदा बुंदी के बाद मौसम थोड़ा सा ठंडा हो गया है सुक्रबा की सुबा भी ठंड बढ़ गई है नदी और तलाब के आसपास इलाके में कोहरे का ज़्यादा प्रभाव देखने को मिला है